Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders Tata IPL match जो कि खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर हैं जो फर्स्ट मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सब पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। सो बात करते हैं यहां पर वेन्यू की। सो वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में मैच खेला जाने वाला है। ये काफी अच्छा बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड माना जाता है, काफी अच्छा स्कोर यहां पर बन जाता है और बाउंड्रीज भी थोड़ी शॉर्ट हैं। सो और फर्स्ट मैच है, फ्रेश विकेट देखने को मिलेगा। सो आप एक अच्छा हाई स्कोरिंग मैच देखने की उम्मीद रख सकते हैं। यहां पर अभी तक इक्यासी मैच जो है वो टोटल खेले गए हैं और जो बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम 40 बार जीती है और चेजिंग टीम ने 41 बार जीता है। सो मतलब टॉस जो है बहुत बड़ा फैक्टर नहीं रहने वाला है। दोनों टीम को ऑलमोस्ट जो है बराबर मैचेस जीते हैं, चाहे बैटिंग फर्स्ट करते हुए हो चाहे चेजिंग करते हुए हो। और एवरेज फर्स्ट इनिंग का जो स्कोर यहां पर रहा है वो रहा है 169, मतलब 170 रन का तो एवरेज स्कोर है। तो इतना तो हमें यार देखने को मिलना चाहिए। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो आरसीबी ने यहां पर अपना हाईएस्ट बनाया हुआ है 235 रन एक विकेट के नुकसान पे। और केकेआर जिनका ये मैच है वो यहां पर वानखेड़े में सबसे लोएस्ट स्कोर जो है वो केकेआर का है, वो सड़सठ रन पर ऑल आउट हो गई थी। बात करते हैं टीम न्यूज की। सो यहां पर सीएसके की तरफ से जो बड़ी खबर आ रही है, दीपक चाहर का तो पता ही है कि वो अभी इंजर इंजरी से हैं, वो रिकवर कर रहे हैं, सो अभी कुछ मैचेस के लिए अवेलेबल नहीं होने वाले हैं। और जो बड़ी खबर है वो है मोइन अली की। मोइन अली का जो है ना वीजा डिले हो गया है, तो वहां पर उसके चलते ना वो थोड़ा सा लेट आएंगे, तो पहले मैच को ना वो मिस करने के फुल चांसेस हैं। आइडियली उन्हें अगर वो वेडनेसडे को आ जाते तो वो जो है तीन दिन का फिर क्वारंटीन का टाइम है और फिर वो फर्स्ट मैच खेल लेते, लेकिन वो आएंगे जहां तक है थर्सडे को, जिसकी वजह से तीन दिन का जो क्वारंटीन है वो 27 तारीख को पूरा होएगा। सो फर्स्ट मैच जो है मिस करते हुए नजर आ जाएंगे। सो यहां पर अभी तक की जो न्यूज है वो यही है। सो यहां पर ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे डिवॉन कॉनवे के साथ, रॉबिन उथप्पा उसके इसमें वन डाउन होंगे। यहां पर फिर अंबाती रायडू हैं, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, DJ Bravo, यहां पर राजवर्धन को मुझे लगता है टीम मौका देगी इस बार। यहां पर एडम मिल्न है, के एम आसिफ और यहाँ पर क्रिस जॉर्डन और तीक्षणा में से एक कोई खेल सकता है। बात करते हैं केकेआर की तरफ से। तो यहाँ पर वेंकटेश अय्यर ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे अजिंक्य रहाणे के साथ। टीम चाहे तो यहाँ पर फिंच के साथ ओपन कराकर फिर विकेट कीपिंग सेक्शन में बिलिंग्स की जगह जो है वो शेल्डन जैक्सन जो इंडियन विकेट कीपर है उनको भी खिला सकती है, लेकिन जो जैसा मुझे लग रहा है कि रहाणे के साथ ओपन करना चाहेगी। और यहाँ पर फिर श्रेयस अय्यर है, नीतीश राणा है, सैम बिलिंग्स हैं, Andre Russell, Sunil Narine, Pat Cummins, Shivam Mavi, Chakravarthy और उमेश यादव आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें सो हेड टू हेड में यहाँ पर चेन्नई जो है फेवरेट रहती है। यहाँ पर 18 मैच जीते हैं चेन्नई ने और 9 मैच जीते हैं kkr ने। लेकिन जो उससे भी बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो ये है कि इतने मैचेस हो चुके हैं लेकिन kkr ने ना सिर्फ एक बार चेन्नई के अगेंस्ट मैच जीता है जब उन्होंने पहली बैटिंग करते हुए, मतलब अगर चेजिंग करती है kkr तो अच्छी है, लेकिन अगर बैटिंग पहले आ जाती है kkr की सो बहुत ही रेयर केस में है कि kkr जीती है। सो ये चीज़ का ध्यान रखना, kkr अगर बैटिंग फर्स्ट करती है तो csk के फेवरेट आने के चांसेस बन जाते हैं। मोस्ट रन्स की बात करें जो करंट प्लेयर्स जो अभी स्क्वाड में है सो एम एस धोनी के 500 रन है, रॉबिन उथप्पा के तीन सौ उनचास, लेकिन ये तीन सौ उनचास रॉबिन उथप्पा ने जो है csk के अगेंस्ट किए हैं जब वो kkr की तरफ से खेलते थे, इस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है। और रसल के 344 हैं, जडेजा ने भी 248 किए हुए हैं और गायकवाड़ के 208 रन। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो आंद्रे रसल का 88 नॉट आउट है, यहाँ पर नीतीश राणा का 87 और रॉबिन उथप्पा का 80 नॉट आउट, लेकिन ये जब ये kkr से खेलते थे। मोस्ट विकेट की बात करें तो यहाँ पर सुनील नारायण ने 21 विकेट निकाले हुए हैं, रविंद्र जडेजा ने 18 विकेट जब ये आपस में खेलते हैं, डीजे ब्रावो के 12 और आंद्रे रसल के 8। बॉलिंग की फिगर्स की बात करें तो रविंद्र जडेजा ने 4 विकेट निकाल के 12 रन दिए हुए हैं। फिर दोबारा रविंद्र जडेजा का नाम आता है यहाँ पर, 3 विकेट निकाल के 20 रन और डीजे ब्रावो का 3 विकेट निकाल के 22 रन। बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की, सो यहाँ पर ओपन करेंगे ऋतुराज गायकवाड़, काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, आ, काफ़ी अच्छा प्लेयर है, लास्ट सीजन भी बहुत अच्छा गया था। सो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की काफ़ी अच्छी चॉइस बन जाएगी, स्पेशली अगर चेन्नई जो है ना वो चेस कर रही है तो काफ़ी अच्छी चॉइस आपके लिए बन जाती है। डिवॉन कॉनवे ये आ, बहुत ही क्लासिक प्लेयर है और ये खिलाड़ी ना आपके लिए ग्रैंड लीग का कैप्टन बनता है, मतलब इन्हें आप अगर एक मैच में भी ये फ्लॉप होते हैं ना तो आप इनके साथ लगातार इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो। इवन स्मॉल लीग में भी एक अच्छी वाइस कैप्टन की चॉइस है, क्योंकि ये जो जोड़ी है मतलब ऋतुराज गायकवाड़ और डिवॉन कॉनवे की, ये आपको कुछ मैचेस में ऐसा होगा कि ये दोनों ही अगर सपोज करो चेन्नई की पहले बॉलिंग आती है तो कुछ मैचेस ऐसे जाएंगे कि चेस करते हुए यहाँ पर गायकवाड़ और यहाँ पर कॉनवे की जो है ना शतकीय साझेदारी होने वाली है। बहुत तगड़ा ये कॉम्बिनेशन और मुझे लगता है चेन्नई को मिला है, सो दोनों ही काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। रॉबिन उथप्पा की बात करें सो मोइन अली की एब्सेंस में वन डाउन खेल सकते हैं यहाँ पर और काफी इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं डिफरेंशियल प्लेयर, क्योंकि देखो ये वाला जो मैच है ना वो है kkr से, kkr के साथ ये ऑलरेडी खेल चुके हैं, मतलब काफी मैचेस kkr के लिए खेले हुए हैं। तो ऐसे में ना कई बार एक होती है कि यार ये मेरी पुरानी टीम है, इनके अगेंस्ट मुझे अच्छा करना है, एक हमेशा ये रहती है। सो आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है और इन्होंने लास्ट सीजन भी उथप्पा का अच्छा गया था, सो एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। अंबाती रायडू जो है आपके लिए, अगर आप kkr के फेवर में टीम बना रहे हैं, अगर आपको लगता है कि गायकवाड़ या कॉनवे जो है कोई जल्दी आउट हो सकता है, सो उस केस में अंबाती रायडू आपकी टीम में होने चाहिए। लेकिन क्योंकि टॉप ऑर्डर काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है और फिर अगर ऐसा होगा कि रविंद्र जडेजा मुझे लगता है इस सीजन में एज अ फ्लोटर खेलते हुए नजर आ जाएंगे कि जब जब ज्यादा हिटिंग की जरूरत होगी तो मुझे लगता है रविंद्र जडेजा को प्रमोशन मिल सकता है। सो अंबाती रायडू टीम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो। रविंद्र जडेजा काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे इस टीम के लिए, क्योंकि बैटिंग से बहुत तगड़ी फॉर्म में है, बॉलिंग से भी बहुत तगड़ी फॉर्म में है। अगर चेन्नई पहले बैटिंग करती है तो मेरे हिसाब से कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग के लिए। यहां पर सिर्फ एक डाउट जो रहेगा वो ये रहेगा कि बॉलिंग कितनी करेंगे इस मैच में, क्योंकि यहां पर सामने की टीम में ना काफी ज्यादा लेफ्टी बैट्समैन है। अगर आप देखो वेंकटेश अय्यर है, नीतीश राणा है, फिर आपके पास आ, सुनील नारायण भी हैं, सो ये भी चीज देखने वाली होगी। लेकिन अगर चेन्नई की पहले बैटिंग आती है तो मुझे लगता है Ravindra Jadeja captain vice captain की बेस्ट चॉइस बन जाते हैं। एम एस धोनी की बात करें सो विंटेज माही है, हर कोई देखना चाहता है और प्रैक्टिस में अच्छे शॉट्स इन्होंने लगाए हैं और आपको विकेट कीपिंग के तो पॉइंट्स देते ही हैं। और अगर पहले चेन्नई की बैटिंग आती है तो आप एम एस धोनी को अपनी टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं। डीजे ब्रावो टीम के लिए इंपॉर्टेंट डेथ बॉलर बन जाएंगे। अब वैसे भी जो है मेन जो इनका बॉलर है दीपक चाहर वो अवेलेबल नहीं है और सो उस केस में मुझे लगता है डीजे ब्रावो के ऊपर और रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी डेथ में ओवर डालने की। सो यहाँ पर एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएंगे, लोअर ऑर्डर में रन भी करके दे देते हैं। एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर जो यहाँ पर बन सकते हैं वो है राजवर्धन। यहाँ पर इन्होंने लिस्ट ए में भी पांच मैच में दस विकेट निकाले, काफी तगड़े बॉलर हैं, ऑलराउंडर हैं। वैसे ये आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे सकते हैं और ये इंटरेस्टिंग प्लेयर बन सकता है इस सीजन के लिए। So watch out for Rajvardhan, इनको मुझे लगता है चेन्नई मौका देगी और एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन सकता है और ग्रैंड लीग के लिए जरूर ट्राई कर लेना as a normal player. Adam Milne को मुझे लगता है इस मैच इस चेन्नई की टीम में काफी मैचेस मिलने वाले हैं और रिसेंट फॉर्म जो है वो काफी अच्छा है, काफी तेज बॉलिंग करते हैं और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन के यहाँ पर आने वाले हैं। यहाँ पर जॉर्डन की बात करें और तीक्षणा की बात करें, मुझे लगता है तीक्षणा को मौका मिल सकता है यहाँ पर, अगर क्योंकि सामने लेफ्टी बैट्समैन काफी हैं, सो मुझे लगता है एक एक जो है स्पिनर के साथ टीम जा सकती है। अगर नहीं जाती तो जॉर्डन बन जाएंगे, जॉर्डन जो है फिर डेथ बॉलिंग करेंगे, प्लस आपको लोअर ऑर्डर में रन्स भी करके दे देंगे। यहाँ पर के एम आसिफ को मौका मिल जाएगा मुझे लगता है यहाँ पर, क्योंकि चाहर नहीं खेल रहे हैं सो चाहर खेलेंगे, सो के एम आसिफ जो है मुझे लगता है फिर टीम में जाएंगे। लेकिन स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में स्टार्ट जो है टीम के एम आसिफ के साथ कर सकती है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं आप इन्हें। डेथ बॉलिंग की बात करें तो ब्रावो तो होंगे ही और यहाँ पर क्रिस जॉर्डन अगर खेलते हैं, क्रिस जॉर्डन नहीं खेल रहे तो फिर के एम आसिफ जो है वो डेथ बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पर गायकवाड़ और कॉनवे काफी इंपॉर्टेंट है, फिर रविंद्र जडेजा, ये टीम तीन प्लेयर जो है ना काफी हद तक, फिर मोइन अली जब आएंगे वो, ये तीन से चार प्लेयर ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे कि चेन्नई का ये सीजन जाता कैसा है उसके लिए। फिर एम एस धोनी है, डीजे ब्रावो और एडम मिल्ने जो है इस टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात कर लेते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की, बहुत तगड़ी टीम लेके आए हैं भाई, मतलब ऐसा लग रहा है परफेक्ट टीम है और अगर टीम अच्छा खेल गई सो यार ये जो है ना काफी स्ट्रॉन्ग टीम बन सकती है इस सीजन के लिए। सो कोलकाता फैंस के लिए तो यार बहुत खुशखबरी की बात है क्योंकि टीम सच में बहुत ऑन पेपर्स बहुत स्ट्रॉन्ग लग रही है। यहाँ पर वेंकटेश अय्यर ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, बहुत अच्छी फॉर्म में है, चाहे इंटरनेशनल क्रिकेट में हो चाहे लास्ट ईयर ipl हो, पिछला एक साल बहुत अच्छा इनके लिए गया है। सो उम्मीद करेंगे ये ऐसी ही कुछ परफॉर्मेंस दें। यहाँ पर स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, आ, लेकिन कोलकाता इस टीम में मुझे लगता है कि बॉलिंग कितनी करेंगे वो देखना होगा क्योंकि सेवंथ बॉलर जो है वो यहाँ पर अय्यर रहेंगे। अगर यहाँ पर रसल किसी मैच में फिट नहीं होते हैं बॉलिंग के लिए तो उस केस में अय्यर आपको बॉलिंग करते हुए भी नजर आ जाएंगे। सो स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती है। यहाँ पर मुझे लगता है रहाणे को खिलाया जाएगा, रहाणे की जगह टीम चाहे तो फिंच खिला सकती है, लेकिन मुझे लगता है रहाणे को मौका मिलेगा क्योंकि ऑलरेडी अगर आप देखो ना टीम के पास ज्यादा स्ट्रोक स्ट्रोक लगाने वाले खिलाड़ी हैं। सो अगर फिंच को भी ले आते हैं सो सारे के सारे एक तरीके से स्ट्रोक लगाने वाले खिलाड़ी हो जाएंगे। और यहां पर रहाणे एक ऐसा खिलाड़ी है जो एक साइड से टिक कर खेल सकता है और बाकी जो है अपने शॉट्स खेलते चले जाएं। सो रहाणे मुझे लगता है खेलते हुए नजर आ जाएंगे और इस सीजन में इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। एक अच्छा ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए साबित हो सकता है। ग्रैंड लीग में आप इन्हें अगर खेलते हैं तो कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। श्रेयस अय्यर बहुत ही अच्छी फॉर्म में है और रिसेंटली और कैप्टन है यहाँ पर kkr के। सो स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन की काफी अच्छी चॉइस बन जाएंगी। रिलायबल प्लेयर है, नंबर तीन पर बैटिंग करेंगे, सो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी और स्मॉल लीग में अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाती है। नीतीश राणा की बात करें, ये इस खिलाड़ी ये काफी अच्छा खिलाड़ी है और kkr ने काफी टाइम से इन पर इन्वेस्ट भी किया है। सो ये एक आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की बन सकते हैं क्योंकि टॉप ऑर्डर काफी स्ट्रांग है और यहां पर और भी पिक्स आपके पास रहती हैं, लेकिन ये एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन जाएगी। सो ग्रैंड लीग में तो जरूर ट्राई करना। और अगर आप चेन्नई के फेवर में टीम बना रहे हो, अगर आपको लगता है कि चेन्नई आसानी से मैच जीत जाएगी, उस टीम में आप नीतीश राणा को प्रेफरेंस जरूर दे सकते हैं। सैम बिलिंग्स अच्छा खिलाड़ी है जो अच्छी बैटिंग कर लेता है, आपको विकेट कीपिंग के ही पॉइंट्स दे देगा, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। आंद्रे रसल तो यार आपकी टीम में होने ही चाहिए एनी डे, और ये एंड के ओवर्स भी लास्ट टाइम कर रहे थे। और यहाँ पर अगर टीम पहले बॉलिंग करती है, कोलकाता की पहले बॉलिंग आती है, उस केस में तो रसल को आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। सुनील नारायण एक और इंपॉर्टेंट खिलाड़ी जो कोलकाता के लिए है, यहाँ पर रसल और नारायण जो काफ़ी टाइम से जो है कोलकाता के लिए खेल रहे हैं, नारायण कभी टाइम पे ओपन भी करते थे, लेकिन अब मुझे लगता है ओपन नहीं करेंगे। सो यहाँ पर इन्हें फ्लोटर की तरह यूज़ कर सकते हैं कि जब थोड़े से हिटिंग की ज़रूरत हुई सो यहाँ पर नारायण को भेज सकते हैं। रिसेंट टाइम्स में बॉलिंग बहुत अच्छी है, लेकिन रिसेंट टाइम्स में ना बॉलिंग इतनी थोड़ी सी डिप हुई है, इतने विकेट्स इनको रिसेंट टाइम्स में मिले नहीं है, ये एक थोड़ी चिंता वाली बात है, लेकिन एज अ ऑलराउंडर एक अच्छी पिक है। यहाँ पर पैट कमिंस टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि फास्ट बॉलर हैं टीम के लिए और प्लस ये बैटिंग से ना हिटिंग बहुत तगड़ी कर लेते हैं। सो आपको लोअर ऑर्डर में रन्स भी बना के देने हैं, ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी चॉइस आपके लिए कैप्टन की बन जाती है। शिवम मावी लास्ट सीजन काफ़ी अच्छा गया था और स्टार्टिंग में अगर आपको लगता है, देखो लेकिन ये है कि मोस्टली स्टार्टिंग के ओवर डालते हैं और यहाँ पर जो है शिवम मावी जो है मुझे लगता है कि सामने क्योंकि डिवॉन कॉनवे है और यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ भी है, सो देखने का देखने में मजा आएगा, लेकिन इनको बाउंस मिल सकता है इस विकेट से, सो एक डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे kkr के लिए क्योंकि kkr लगातार इनके चार ओवर हर मैच में कराती हैं, जब से खेल रहे हैं ना ये अपने ओवर पूरा करते हैं और मिस्ट्री बॉलर हैं, ये ट्रबल कर सकते हैं, स्पेशली जो मिडिल ऑर्डर है वहां पर ये विकेट्स निकाल सकते हैं। सो चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है kkr की। उमेश यादव को यहाँ पर मौका मिल सकता है, और देखते हैं कैसा करते हैं। मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा क्योंकि ये थोड़ा उस तरीके के खिलाड़ी हैं, जब चल जाएंगे तो तीन से चार विकेट भी निकाल सकते हैं, अदरवाइज पिटाई भी इनकी काफ़ी होगी क्योंकि लाइन लेंथ पे देखना होगा कैसी करते हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि उमेश यादव जो है वो अच्छा करेंगे। यहाँ पर डेथ बॉलिंग की बात करें सो रसल होंगे अगर फिट हैं तो, और यहाँ पर कमिंस या फिर उमेश यादव डिपेंडिंग के यहाँ पर सोलह से बीस ओवर इनके बीच में निकाल सकती है टीम। यहाँ पर बात करते हैं इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की, सो दोनों अय्यर, वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, यहाँ पर सुनील नारायण, पैट कमिंस, रसल्स और यहाँ पर चक्रवर्ती जो है टीम के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। Small league captain vice captain काफी अच्छे ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग में यहाँ पर, और डिफरेंट प्लेयर आप देख पाओगे, अपोनेंट कोच कोई प्लेयर लेके आएंगे। सो रविंद्र जडेजा है, श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, यहाँ पर रसल और ऋतुराज गायकवाड़ जो है काफी अच्छी चॉइस रहेगी small league captain vice captain की। ग्रैंड लीग की बात करें सो डिवॉन कॉनवे मुझे लगता है बेस्ट पिक रहेंगी। यहाँ पर पैट कमिंस हैं और रॉबिन उथप्पा सरप्राइज कर सकते हैं, तो इस चीज का ध्यान रखना है। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास जो है बिलिंग्स हैं और एम एस धोनी हैं, दोनों ही काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं। मैं यहाँ पर बिलिंग्स के साथ जा रहा हूँ। अगर यहाँ पर जैक्सन खेलते हैं तो जैक्सन को भी ट्राई कर सकते हो, आ, लेकिन उस केस में फिर मैं धोनी के साथ जाऊंगा। सो लेकिन अभी के लिए मैंने बिलिंग्स को प्रेफरेंस दी है। यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में जो दो खिलाड़ी आपके पास होने ही होने चाहिए वो है अय्यर और गायकवाड़, दोनों ही काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, सो दोनों के साथ मैं जा रहा हूँ। यहाँ पर नीतीश राणा है जो काफ़ी अच्छे kkr के लिए बैट्समैन रहे हैं, मिडिल ऑर्डर संभालेंगे। सेम अंबाती रायडू का सेम रोल है, लेकिन यहां पर मैं जो है डिवॉन कॉनवे के साथ जा रहा हूं, उनको मैंने प्रेफरेंस दी है। एरॉन फिंच खेलते हैं, सो डिसेंट पिक है। यहां पर उथप्पा एक अच्छे डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं और रहाणे ओपन करेंगे, सिलेक्शन काफी कम होगा, सो एक ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया चॉइस बन जाएंगे। अभी के लिए ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। सो यहां पर तीन ऑलराउंडर जो मैं लेकर जाऊंगा वो है रविंद्र जडेजा, वेंकटेश अय्यर और आंद्रे रसल तीनों मेरी टीम में होने वाले हैं, तीनों इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं अपनी टीम के। यहाँ पर मोइन अली हाई चांसेस हैं मिस कर जाएंगे ये वाला मैच। यहाँ पर सुनील नारायण को ट्राई कर सकते हो, शिवम दुबे के मुझे लगता है थोड़े कम चांसेस हैं, लेकिन अगर खेलते हैं तो अच्छे पिक बन सकते हैं। आ, बात कर लेते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में। सो बॉलिंग सेक्शन में जो दो खिलाड़ी मैं लेकर जाने वाला हूँ वो यहाँ पर है ब्रावो, यहाँ पर पैट कमिंस। यहाँ पर मैंने आ, अब जो हमारे पास ऑप्शन है दीपक चाहर अवेलेबल नहीं है, यहाँ पर आ, आ, चक्रवर्ती काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, एडम मिल्न काफ़ी अच्छे हैं, सो मैंने एडम मिल्न को लिया है। यहाँ पर क्रिस जॉर्डन का भी एक ऑप्शन है अगर खेलते हैं तो, और महेश तीक्षणा सामने लेफ्टी बैट्समैन है, सो उन्हें ट्रबल कर सकते हैं। अब हमारे पास एक प्लेयर की चॉइस बच रही है, सो उसमें हम क्या पिक ले सकते हैं। सो यहाँ पर चक्रवर्ती और यहाँ पर जो है नारायण का एक ऑप्शन है। अगर हम चाहें तो बैटिंग से यहाँ पर नीतीश राणा, रायडू या फिर उथप्पा रहाणे में से भी ले सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने यहाँ पर सुनील नारायण के साथ गया हूँ कंसिडरिंग ऑलराउंडर परफॉर्मेंस। लेकिन यहाँ पर मैं जो है फाइनल पिक में वरुण चक्रवर्ती को भी ले सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने नारायण को रखा है। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर जो है कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने जो फर्स्ट मैच में कैप्टन रखा है वो रखा है रविंद्र जडेजा को, वाइस कैप्टन मैंने बनाया है श्रेयस अय्यर को। यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़, यहाँ पर वेंकटेश अय्यर, रसल जो है काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, आप इनको कंसीडर कर सकते हो। लेकिन अभी के लिए मैंने अगर यहाँ पर जडेजा को कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है मैंने श्रेयस अय्यर को किया है। चलिए चलते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की तरफ। उससे पहले Fan2Play ऐप की भी आपको टीम दिखा देता हूं। सो सेम टीम जो है वो मेरी Fan2Play ऐप पे रहेगी। यहाँ पर लीडर बोर्ड आ रहा है जिसमें विनर को जो है ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप फाइनल दिखा, वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी दिखाया जाएगा। सो आप खेल सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE refer code है, उसके थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए चलते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की तरफ। सो ये मैंने बनाई है टीम नंबर वन। सो ये इसमें मैंने क्या किया है, अगर ये स्पेशली वर्क करेगी अगर जो है csk पहले बॉलिंग करती है तो उस चीज़ का ध्यान रखना है, बॉलिंग करती है। सो यहाँ पर मैंने बॉलर्स ले लिए हैं csk के। अगर तीक्ष्णा नहीं खेलते तो क्रिस जॉर्डन खेलेंगे, सो जॉर्डन को हम ले लेंगे, ठीक है। और कैप्टन जो है मैंने ओपनिंग पेयर बनाया और ये ओपनिंग पेयर से मुझे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। मुझे लगता है csk के लिए काफ़ी अच्छा है, दोनों प्लेयर कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप कर सकते हैं। सो मैंने कैप्टन गायकवाड़ को और डिवॉन कॉनवे को मैंने वाइस कैप्टन किया है इस टीम में। बात करते हैं टीम टू की। सो यहाँ पर अय्यर कॉम्बिनेशन के साथ मैं गया हूं, वेंकटेश अय्यर को मैंने कैप्टन किया है और यहाँ पर मैंने श्रेयस अय्यर को वाइस कैप्टन, रहाणे को भी टीम में रखा है और इस टीम में एम एस धोनी हमने लिए हैं। सो ये रहेगी मेरी ग्रैंड लीग की टीम नंबर टू। सो आप सेम टीम लगा सकते हैं, मल्टीपल टीम्स भी आप बना सकते हैं ग्रैंड लीग में, लेकिन ग्रैंड लीग खेलना जरूर। सो और स्मॉल लीग की टीम जो है ये रहेगी। सो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कौन सी टीम ये वाला मैच विन करने वाली है। देखो यार ऑन पेपर्स जो है मेरे हिसाब से kkr काफी स्ट्रांग नजर आ रही है, प्लस यहाँ पर दीपक चाहर और मोइन अली जैसे जो मेन प्लेयर है चेन्नई के लिए वो नहीं खेलने वाले हैं। लेकिन अगर यहाँ पर kkr की पहले बैटिंग आती है तो मैं csk को फेवरेट मान के चलूंगा। लेकिन मतलब कि जो भी टीम चेस करती है मुझे लगता है चेस टू विन ये वाला मैच होने वाला है। आ, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा आपके हिसाब से कौन सी टीम ये वाला मैच जीतने वाली है और बेस्ट परफॉर्मेंस इस मैच में कौन देने वाला है, कमेंट करके जरूर बताना। और साथ के साथ हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना ना भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.